हेलो गाइस, आप सभी का फिर से स्वागत है सरकारी जॉब्स पोर्टल यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम Holitech India private limited company में आई हुई जॉब की वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। और आप लोगों को बता दूं कि इनके ऑल ओवर इंडिया में वैसे तो बहुत से प्लांट हैं, लेकिन इनका जो नोएडा में एक स्थापित प्लांट है वहां पर ये भर्ती निकाली गई है, इसलिए आज हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। और आप लोग की जो पोस्टिंग है वहीं पर ही की जाने वाली है। और इन्होंने अपने नोटिफिकेशन में बताया हुआ है कि जिन कैंडिडेट लोगों का ITI या फिर डिप्लोमा भी कंप्लीट हो चुका है तो वे इनके इस campus placement में भाग ले सकते हैं। और यहाँ पर जो अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो बहुत ही सिंपल रखा गया है। हम आगे चल करके स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि कैसे आप यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं। और यहाँ पर जो डिप्लोमा और आईटी कैटेगरी को अलग अलग सैलरी का पैकेज मिलने वाला है जो कि अठारह हज़ार तक के जाएगा। तो हम देखेंगे आगे चल करके कि किस कैटेगरी को कितनी सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। और साथ ही साथ ओवर टाइम की भी सुविधा यहाँ पर दी जा रही है और भी कई सुविधाएं और जानकारी है जो कि वीडियो में आपको आगे चल करके पता चलने वाला है। एक और बात, अगर आप इसी जॉब की इन्फॉर्मेशन बात करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन को भी दबा सकते हैं और आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं डेली जॉब अपडेट पाने के लिए। तो अब आगे चलते हैं। तो ये जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी के बारे में कुछ लिखा हुआ है, आप वीडियो को पॉज करके भी पढ़ सकते हैं। अब आगे चलते हैं, यहाँ पर पोस्ट की जो डिटेल के बारे में देखा जाए तो जो प्रोफाइल रहेगी टेक्नीशियन की आपको मिलेगी और ये टेक्निकल डिपार्टमेंट के अंतर्गत आएगा। और जो टोटल वैकेंसीज है ITI और डिप्लोमा दोनों के लिए वो है डेढ़ सौ सीट यहाँ पर खाली रखी गई है। अब सैलरी और यहाँ पर जो बेनिफिट के बारे में बात करते हैं तो अगर आप डिप्लोमा कैटेगरी मतलब उस पर अप्लाई कर रहे हैं डिप्लोमा के बेस पर, तो आप लोग को जो अठारह हज़ार पाँच सौ के आसपास में मंथली सीटीसी बन जाएगा। और अगर आप आईटी कैंडिडेट हैं तो आप लोग को सीटीसी चौदह हज़ार पाँच सौ के आसपास में मंथली दे दिया जाएगा। अब यहाँ पर बेनिफिट की बात करें तो ओवर टाइम मिल जाएगा आपको अच्छा खासा डबल, जो डबल है यहाँ पर एक सौ दो रुपये पर आवर्स के हिसाब से आपको पे किया जाएगा। और जो कैंटीन की सुविधा दी जा रही है, सेफ्टी यूनिफॉर्म आपको मिल जाएंगे, मेडिकल की भी सुविधा दी जा रही है, डॉर्मेट्री की भी सुविधा रहेगी, लेकिन ये सेल्फ आपको पे करना पड़ेगा। अब यहाँ पर आगे चलते हैं, एजुकेशन देख लेते हैं क्या क्या मांगा है। तो आपके पास दसवीं या फिर बारहवीं कंप्लीट होना चाहिए मिनिमम पचपन परसेंट मार्क्स के साथ में। और जो दूसरी चीज़ है वो है ITI या फिर डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास साठ परसेंट मार्क्स के साथ में मिनिमम। अब यहाँ पर जो फॉर ITI के बारे में देखा जाए तो दो प्रकार की काउंसिल होती है, आपको मालूम होगा, एनसीवीटी और एससीवीटी, तो दोनों ही यहाँ पर एलिजिबल होंगे। अब यहाँ पर आगे चलते हैं, ट्रेड के बारे में बात करें तो electrician, fitter, welder, diesel mechanic, COPA और भी अदर जो ट्रेड है टेक्निकल से रिलेटेड वे लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब जो डिप्लोमा के बारे में देखें, ब्रांचेस के बारे में, तो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल ब्रांच जो है वे लोग एलिजिबल होंगे। अब यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में देखते हैं तो जो एज लिमिट है आपकी मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 35 साल होनी चाहिए। 18 से 35 के बीच में अप्लाई कर दीजिए। अब यहाँ पर आगे चलते हैं, पासिंग आउट ईयर, चाहे आपका ITI हो या फिर डिप्लोमा, 2015, 16, 17, 18, 19 और जो 20 में अभी अपेयर भी हुए हैं वे लोग भी अप्लाई कर सकते हैं।
और जो यहाँ पर सिलेक्शन का जो प्रोसीजर देखा जाए तो आप देख सकते हैं मेरिट लिस्ट के लिए आपको जो एक फॉर्म डालना होगा और जो दूसरी चीज़ है वो है selected candidate will be contact for written test and personal interview. मतलब कि जो लोग मेरिट लिस्ट में शॉर्ट लिस्ट कर दिए जाएंगे उनको क्या जो कॉन्टैक्ट करेंगे रिटन टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू के लिए। अब यहाँ पर आगे चलते हैं। तो जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं उनको मैंने नीचे में लिंक दे के रखा है, आपको वहाँ पर चले जाना है और ये यहाँ पर आकर के अप्लाई now पर क्लिक कर देना होगा, ठीक है। इंटरेस्टेड कैंडिडेट यहाँ पर, और यहाँ पर आप कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें भी देख लेते हैं, उसके बाद हम फॉर्म पर ही चलेंगे स्टेप बाय स्टेप। और ये रहा जॉब का लोकेशन और ये रहा, ठीक है। तो अब आगे चलते हैं। अब यहाँ पर जो आपको अप्लाई now पर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये इनका फॉर्म खुल जाएगा, Holitech India private limited registration form. यहाँ पर बेसिक सी जानकारी है, नेम डाल देना है, ईमेल डाल देना है अपना, जेंडर डाल देना है, फ़ोन नंबर डाल देना है, फ़ोन नंबर और ईमेल आईडी अच्छे से डालना है और एजुकेशन में जो भी है आपका यहाँ पर आपको चूज़ कर लेना है। ट्रेड या फिर ब्रांच का यहाँ पर डाल देना है आपको, इलेक्ट्रिकल हो या फिर इलेक्ट्रीशियन हो या फिर मैकेनिकल डीजल हो। और जो यहाँ पर अपना परसेंटेज डाल देना है, अच्छे से डालना है, पॉइंट वॉइंट जो भी होगा आपका, क्योंकि इसी के हिसाब से शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। स्टेट अच्छे से डाल देना है अपना, डिस्ट्रिक्ट डाल देना है। और यहाँ पर जो अपना कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर क्या भरना है, तो आप लोग को अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो अपना इंट्रोडक्शन दे देना है छोटा सा, और यहाँ पर लास्ट में आपको सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। फिर भी कोई और प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट जॉब की इन्फॉर्मेशन के साथ। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए गुड बाय।